हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं आप सब ठीक होंगे और आपकी जो स्टडी है वो NTPC CBT 2 के लिए जो है बेहतर ढंग से चल रही होगी। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं NTPC का जो सेकंड एग्ज़ाम है वो कब तक होगा और जो NTPC का revised result है वो कब तक आएगा और इसके अंदर जो आपकी जो कट ऑफ है वो डिक्रीज़ होगी या नहीं होगी, रिवाइज रिजल्ट जो है वो आएगा भी या नहीं आएगा। और साथ ही हम बात करेंगे rrc group d के एग्ज़ाम डेट के बारे में। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। जो लोग चैनल पर न्यू विजिट कर रहे हैं सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिए गवर्नमेंट जॉब की पल पल अपडेट के लिए। तो जैसा कि आप सब देख सकते हैं कि ये मैंने rrb इलाहाबाद की जो है ऑफिशियल वेबसाइट को ओपन कर रखा है और इसके अंदर आप देख सकते हैं कि आज ही की डेट में 21 फरवरी 2022 को ये panel replacement panel list of various category, इसके अंदर जेई का जो एग्ज़ाम हुआ था उसकी जो है लिस्ट इन्होंने जारी कर दी है 2018 वालों की। तो इसका मतलब ये कहा जा सकता है कि जो रेलवे है अपना जो कार्य है वो बहुत अच्छे तरीके से वो कर रहा है, यानी कि फास्ट करने के प्रोसेस में है। और जैसा कि रेलवे ने कहा भी है कि 16 फरवरी तक जो है आपके जो जितने भी ग्रीवेंस हैं वो लिए जाएंगे और 4 मार्च को जो है उसका ये रिज़ल्ट दे देंगे कि जो भी सवाल आपने पूछे हैं उन पर जो है ये अपना अवलोकन करने के बाद दे देंगे आपको रिज़ल्ट कि रिवाइज्ड आंसर की जो है वो रिवाइज्ड रिज़ल्ट जो है, सॉरी आंसर की नहीं, रिवाइज जो, जो रिज़ल्ट है वो जारी होगा या नहीं होगा। और जिस दिन आपका 4 मार्च को ये revised result के बारे में या जो आपके जो आपके विचार थे, जो आपके ग्रीवेंस थे, उनके बारे में जिस दिन भी आपका रिज़ल्ट आ जाएगा, यानी कि आपका जवाब आ जाएगा, उसी दिन आपकी जो है NTPC, NTPC CBT 2 की जो एग्ज़ाम डेट है वो आपकी उसी दिन जो है जारी कर दी जाएगी। अगर मैं बात करता हूं कि NTPC CBT 2 के बारे में कि इसकी एग्ज़ाम डेट जो है वो कब तक रह सकती है, तो आप ये मानकर चलिए कि जो मार्च में होली है, होली के बाद ही आपको जो है NTPC CBT 2 का जो एग्ज़ाम है वो देखने के लिए मिल सकता है, क्योंकि अब सिर्फ एग्ज़ाम ये 5 दिन चलेगा।
और पाँच दिन के अंदर ही आपको सबको जो भी क्वालिफाई करेंगे, रिवाइज्ड रिवाइज जो रिज़ल्ट होगा उसके अंदर जो क्वालिफाई करेंगे, तो उसके मद्देनज़र रखते हुए जैसे कि लेवल टू का एक दिन हो जाएगा, फिर थ्री का, फिर फोर का, फिर फाइव का, फिर सिक्स का, ऐसे करने के लिए इन्होंने पाँच दिन लिए हैं। और अब की बार जो आप ये मानकर चलिए कि नॉर्मलाइजेशन जो है वो आपको बिल्कुल भी नहीं मिलेगा, क्योंकि एक ही दिन सबका एग्ज़ाम होगा तो नॉर्मलाइजेशन मिलने के बहुत कम चांसेस हैं। बाकी एक दो नंबर, आधा नंबर आपको मिल सकता है। अगर मैं बात करता हूं कि रिवाइज रिजल्ट जो है वो जारी होगा या नहीं होगा, अगर मेरे ओपिनियन से बात करें तो रिवाइज रिजल्ट जो है वो जारी हो सकता है, हो सकता है आपका जो रिवाइज रिजल्ट है वो जारी हो सकता है। अगर आपका रिवाइज रिजल्ट जारी होगा तो जो आपकी कट ऑफ है वो भी पहले से डिक्रीज होगी। अब चार नंबर हो, पाँच नंबर हो, दो नंबर हो, ये तो डिपेंड करेगा रिवाइज रिजल्ट पर ही, वो जब आ जाएगा आपको जब ही पता चल पाएगा कि कितनी कट ऑफ जो है वो डिक्रीज़ हुई है और कितनी कितनी कट ऑफ किस स्टेट की गई है। उसके अंदर आपके सात लाख के करीब यूनिक कैंडिडेट आ जाएंगे। अगर इन्होंने रिवाइज रिजल्ट जारी नहीं किया तो वही आपके चार लाख के करीब आपके कैंडिडेट जो हैं वो यूनिक कैंडिडेट रहेंगे और उन्हीं पर फाइट होगी। ये तो रहा NTPC का। अगर मैं बात करता हूँ rrc group d के बारे में, group d के बारे में, तो इसकी एग्ज़ाम डेट जैसे ही NTPC का एग्ज़ाम सीबीटी टू का ख़त्म होगा उससे चार से पाँच दिन के बाद ही जो है आपके group d के एग्ज़ाम की जो डेट है या group d के जो एग्ज़ाम है वो शुरू हो जाएंगे। जैसा कि इन्होंने फरवरी के मंथ में भी शेड्यूल कर रखा था कि चौदह से आपके उन्नीस तक NTPC के एग्ज़ाम हो जाएंगे, अठारह तक, और उसके बाद तेईस से आपका जो है group d का एग्ज़ाम शुरू करा लिया जाएगा। उसी प्रकार से इस बार भी होगा। तो आप ये मान कर चलिए कि आज से अगर मैं डेट काउंट करता हूँ तो आज इक्कीस फरवरी है, तो आप पर सिर्फ और सिर्फ आप मान कर चलिए बीस से पच्चीस दिन ही बचे हैं, क्योंकि तीन से चार दिन जो हैं वो आपके होली में और भी एक दो दिन आप इधर उधर जा सकते हैं, तो शादियों का जो सीज़न है तो तीन से चार दिन आपके जो है वो ख़राब हो जाएंगे। तो आपके पास बीस दिन ही मान के चलिए आपकी बीस दिन आपके पास है, उसी में आपको रिवाइज़ भी करना है और उसी में आपको न्यू भी न्यू भी पढ़ना है जो आपका रह गया है।
अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो और आप चाहते हैं कि गवर्नमेंट जॉब की जो अपडेट है उससे आप पल पल अपडेट रहें तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। Thank you.